हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे channel agriculture point में। और आज हम लेकर आए हैं BSc agriculture 5th semester का जो पेपर हुआ हुआ है आज, pests of crop and storage grain And their management का, उसका फुल solution लेकर आया हूँ। यार दोस्तों, आपने यदि मेरे channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रही है। चालू करते हैं पहले क्वेश्चन से। क्वेश्चन नंबर एक है, राइस टू ग्रो वायरस के लिए एक वेक्टर के रूप में कार्य करता है, तो कौन वेक्टर के रूप में इसमें कार्य करता है? तो इसमें ऑप्शन नंबर ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धान के पत्तों का अनियमित भक्षण किसके कारण होता है? तो किसके कारण होता है? इसमें ऑप्शन होगा सही टिड्डी, टिड्डा के कारण होगा, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है तीन नंबर, रोपाई से पहले रोपाई से रोपाई से पहले अंकुरण के सिरे को काटना फिर कीट की एक अच्छी अच्छी प्रबंध तकनीक है, तो इसमें ऑप्शन नंबर ए सही होगा, तना छेदक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चावल में सफ़ेद बाली के हमले के कारण होती है, तो किसके कारण? तना छेदक के कारण होती है, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है चार नंबर, चावल के तने के छेदक के खिलाफ अंडा परजीवी छोड़ा जा सकता है, तो कौन सा छोड़ा जा सकता है? इसमें ट्राइकोडर्मा चिलोनिस छोड़ा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कीट के प्रभावित ज्वार का पौधा अधिक साइड टिलर का उत्पादन करने वाला करने वाला जाता है, करने वाला बन जाता है? तो इसमें ऑप्शन नंबर डी सही होगा, सूट फ्लाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है सात नंबर, एक पत्ती में मध्य सिरा का सुरंगजन सुरंगन द्वारा किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर इसमें बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आठ नंबर, कार्टैप कार्टैप हाइड्रोक्लोराइड का फार्मुगेशन में उप, उपयोग होता है, तो किसमें होता है? टेंजी का होता है, ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है नेक्स्ट क्वेश्चन है, पायरेला परपुसिल्ला वाकर एक कीट है, तो किसका कीट है? शुगर केन का है, गन्ने का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दस नंबर, अम्मालो अम्मालोसेरा डिप्रेसेला की उष्मायन अवधि दिन होती है, तो कितनी होती है अवधि? पाँच से बारह होती है, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गन्ने की सफ़ेद गन मक्खी के प्रबंध के लिए सस्य पद्धति शामिल है, तो ऑप्शन नंबर इसमें डी सही होगा, उपयुक्त सभी होंगे इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गन्ना शीर्षक बेधक परिवार का सदस्य है, तो कौन से परिवार का सदस्य है? पायरासिटिटी का सदस्य है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा गन्ना कीट अंडों को सफ़ेद सूती मोमी तंतु से ढकता है, तो किससे? सफ़ेद मक्खी जो होती है ढकती है, ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौदह नंबर, पेक्टिनोफोरा गॉसिपिल्ला का कीट है तो कौन सा है? कॉटन का है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा, कपास। नेक्स्ट क्वेश्चन है पंद्रह नंबर, प्रवेश के छेद कीट के उन लार्वा के मूलतंत्र से बंद हो जाते हैं जो बीज की गुठली के अंदर खा रहे होते हैं, तो ऑप्शन नंबर इसमें बी सही होगा, चित्तीदार सूढ़ी। दोस्तों यदि आपने मेरे चैनल Agriculture point को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, जिससे दूसरे बच्चों की मदद हो सके। दोस्तों आज का पेपर बहुत ही कठिन था। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों सोलह नंबर क्वेश्चन, इसमें ट्राइकोडर्म ट्राइकोग्रामा चिलोनिस का अंडा परजीवी नहीं है तो कौन सा है? इसमें sorghum shoot fly, option number A सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपास का कौन सा कीट रेस रेशमी धागों से बंधी तुरही के रूप में पत्ती को लपेटता है? तो इसमें ऑप्शन नंबर सी सही होगा, ऑप्शन नंबर इसमें सी सही होगा, Sylepta derogata. Option number question number अट्ठारह है, कपास के पत्तों में हॉपर बर्न कीट के हमले के कारण होता है तो कौन सा होता है? लीफ हॉपर होता है, इस पे ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लीफ कर्ल द्वारा प्रेषित होता है तो किसके द्वारा प्रेषित होता है? लीफ हॉपर के द्वारा, ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपास के कीट की संख्या को बढ़ाने से रोकने के लिए गैर पसंदीदा पोषक फसलों जैसे रागी, ज्वार, रागी, मक्का आदि के साथ फसल चक्र को अपनाया जा चाहिए, अपनाना चाहिए, तो इसमें ऑप्शन नंबर होगा D, leaf hopper. Next question है, लीफ हॉपर के नियंत्रण के लिए एक जैव नियंत्रण एजेंट का नाम बताइए, तो जैव एजेंट कौन सा? तो कैरोसेपा कर्निया है, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरसों एफिड के गढ़ के अंतर्गत आता है तो कौन से गढ़ के अंतर्गत आता है? तो इसमें हेमेप्टेरा आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बी है इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है तेईस नंबर, डाईमेथोएट तीस ईसी का उपयोग पेटेंट बग को की दर से नियंत्रित करने के लिए किया जाता है, तो इसमें ऑप्शन नंबर जो है सी सही होगा, 650 मिलीलीटर से एक लीटर प्रति हेक्टेयर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बग्राडा क्रूसीफेरस का कीट है तो कौन सा? ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑप्शन बी सही होगा, क्रूसीफेरस फसलों का। नेक्स्ट क्वेश्चन है पच्चीस नंबर, अलसी गाल मक्खी की हानिकारक अवस्था होती है तो कौन सी अवस्था होती है? मैगट अवस्था होती है, ऑप्शन डी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है छब्बीस नंबर, पेटेंट बग की हानिकारक अवस्था होती है तो कौन सी होती है? निम्फ अवस्था हानिकारक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरसों एफिड की हानिकारक अवस्था होती है तो हानिकारक अवस्था इसकी भी निम्फ होती है, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अट्ठाईस नंबर, सरसों की आरी मक्खी की हानिकारक अवस्था होती है तो इसमें मैगट होती है, ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गन्ने के शीर्ष बेधन का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो इसका वैज्ञानिक नाम सिरपोफोगा एक्सपर्टिलिस एक्सपर्टिलिस होगा, ऑप्शन ए इसका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोरघम सूट फ्लाई का वैज्ञानिक नाम है, तो सोरघम सूट फ्लाई का वैज्ञानिक नाम है एथेरसोना, एथेरसगोना सोकाटा इसका है, ऑप्शन नंबर इसका सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है इकतीस नंबर, पेडेंट का बग का वैज्ञानिक नाम है, तो पेडेंट बग का वैज्ञानिक नाम बरगाडा क्रूसीफेरम है, तो इसका क्या है बरगाडा क्रूसीफेरम, ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गन्ने की सफ़ेद मक्खी का वैज्ञानिक नाम क्या है, तो गन्ने की सफ़ेद मक्खी का वैज्ञानिक नाम जो है ऑप्शन नंबर डी सही होगा, एरुलोलोबस बोरोडेंसिस। ऑप्शन नंबर question number तैंतीस है, मक्के के तने छेदक का वैज्ञानिक नाम है, तो इसका तने के छेदक का नाम है चिलो पार्टिलेसस, पार्टिलस, पार्टिलस, चिलो पार्टिलस इसका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीमक श्रमिक होते हैं, तो दीमक कैसे श्रमिक होते हैं, ये बांझा माद भी होते हैं और बांझा नर भी होते हैं, तो इसमें एग्जामिनर पर डिपेंड करता है कि कौन सा आंसर इसमें सही लगा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीमक है तो दीमक कैसी है, पॉलीफैगस कीट है, ये पॉलीफैगस कीट है, ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाइट ग्रब गण के अंतर्गत आता है, तो कौन आता है व्हाइट ग्रब के अंतर्गत, कोलेप्टेरा आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सैंतीस नंबर, दीमक गण के अंतर्गत आती है, तो दीमक कौन से गण के अंतर्गत आती है, आइसोप्टेरा के, ऑप्शन सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तंबाकू की सूड़ी गण से संबंधित है, कौन से गण से संबंधित है, लेपिडोप्टेरा से संबंधित है, ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अड़तीस उनतालीस नंबर, बिहार बालों वाली सूड़ी के गण के अंतर्गत आती है, तो कौन से, लेपिडोप्टेरा के अंतर्गत आती है, ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीमक का वैज्ञानिक नाम है, तो दीमक का वैज्ञानिक नाम दोस्तों ओडोंटोटर्मिस स्पीसीज से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तंबाकू के कैटरपिलर का वैज्ञानिक नाम है, तो तंबाकू के कैटरपिलर का वैज्ञानिक नाम स्टोप स्टोबोटे स्टोपटेरा लेप्टोरा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, स्टोपटेरा लेप्टोरा है, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार बालों वाली कैटरपिलर का वैज्ञानिक नाम है, तो इसका भी ऑप्शन नंबर ए ही सही होगा, सिलोपसोना ऑब्लिक्यून। नेक्स्ट क्वेश्चन है तैंतालीस नंबर, लार के लार्वा हल्के रंग के होते हैं और बड़े होने पर बाल बल पर लाल हो जाते हैं, बालों वाले होते हैं, तो इसमें किस इसमें किस आंसर नंबर जो है ए सही होगा, अमसेक्टा मोरी के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कीट के वयस्क गहरे रंग के होते हैं और लहरदार सफ़ेद निशानों के साथ भूरे रंग के अग्रपंख होते हैं, तो इसमें ऑप्शन नंबर जो है बी सही होगा, स्प्लिप्सोना ऑब्लिक्यू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीमक का मैथुन कहाँ होता है? तो दीमक का मैथुन जो होता है हवा में होता है, ऑप्शन नंबर बी सही, डी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लगभग तीस हजार अंडे दिन डैश डैश के द्वारा दिए जाते हैं, तो किसके? टर्माइट के द्वारा दिए जाते हैं, दीमक के द्वारा दिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सैंतालीस नंबर, एफिड मादाएं जो अपंखी विविपेरस और पार्थेनोजेनेटिक और वे बसंत में ओवरविंटर्ड अंडों से निकलती हैं के रूप में जानी जाती हैं, तो किसके रूप में जानी जाती हैं ये? इसमें ऑप्शन नंबर सी सही होगा, फंडा ट्रीगेनिया के नाम से जानी जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अड़तालीस नंबर, भंडारण में चावल, ज्वार, गेहूं, जौ, मक्का के दानों पर डेढ़ मिलीमीटर व्यास के अनियमित छिद्रों की उपस्थिति के हमले के कारण होती है, तो किसके हमले के कारण होती है? ऑप्शन नंबर इसमें बी सही होगा, चेलोसोब्रूस। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, साइटोफिलस ओराइजी के हानिकारक अवस्था होती है, तो कौन सी होती है? इसमें जो इसकी हानिकारक अवस्था गर्भ अवस्था होती है, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है पचास नंबर, पल्स बीटल की हानिकारक अवस्था होती है, तो पल्स बीटल की हानिकारक अवस्था जो होती है गर्भ होती है, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिटोट्रोगा केरिलिया कैरिलिला की हानिकारक अवस्था होती है, तो इसकी कौन सी हानिकारक अवस्था होती है? कैटरपिलर होती है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पल्स बीटल का वैज्ञानिक नाम है, तो पल्स बीटल का वैज्ञानिक नाम जो है ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खपरा बीटल परिवार से संबंधित है, तो कौन से परिवार से संबंधित है? डार्मेंसिटी से संबंधित है, ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भंडारण के अनाजों के उस कीट का नाम है जो खेत, थ्रेसिंग यार्ड या दुकानों में दालों पर हमला करता है, तो ऑप्शन नंबर इसमें बी ही सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अनाज का भंडारण करते समय नमी परसेंट कम से हो, कम होनी चाहिए, तो दस परसेंट होनी चाहिए से कम होनी चाहिए। यदि दोस्तों आपने मेरे चैनल Agriculture point को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले इसी प्रकार आंसर की पाने के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए और अच्छे अच्छे नोट्स इस चैनल पे प्रोवाइड कराए जाते हैं, जिससे आपको परीक्षा में बहुत ही सुलभता मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों छप्पन नंबर, कौन से भंडारण कीट की मादा अनाज में एक छोटा सा छेद करती है और उसमें एक अंडा देती है और एक जिलेटिनस प्लग के साथ कवर करती है, तो इसमें ऑप्शन नंबर ए सही होगा, खपरा बीटल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्तावन नंबर कार्बोफ्यूरान का फॉर्मुलेशन के रूप में उपयोग होता है, उपलब्ध होता है तो कौन से उपलब्ध होता है? थ्री जी के रूप में उपलब्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अट्ठावन नंबर इंडोसल्फान का फार्मूलेशन के रूप में उपलब्ध होता है तो किसके रूप में होता है? पैंतीस ई सी इंडो इंडोसल्फान होता है, ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कार्बेरिल का फार्मूलेशन के रूप में उपलब्ध होता है तो कौन से में? डब्ल्यू पचास डब्ल्यू पी। नेक्स्ट क्वेश्चन है डाईमेथोएट का फार्मूलेशन के रूप में उपलब्ध होता है तो इसमें जो है तीस ई सी होगा, ऑप्शन सी सही होगा। यदि दोस्तों आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, शेयर नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर कर दीजिए और दोस्तों के पास अपने भेज दीजिए, जिससे वो उनको भी पता चल जाए कि कितने अंक उन्होंने परीक्षा में प्राप्त किए हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों।